सो हेलो गाइस, कैसे हो आप? I hope सभी अच्छे होंगे और पढ़ाई भी बढ़िया तरीके से आप सभी की चलती होगी। दोस्तों, आज के स्पेशल वीडियो में हम वर्ल्ड के जितने भी Straits है, ठीक है, विश्व की जितनी भी जल संधियाँ हैं, इस टॉपिक से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं आपके आने वाली एग्ज़ाम में, ठीक है, उन सभी को इस वीडियो में कवर करेंगे। और अब तक जितने भी एग्ज़ाम हुई है उन सब में भी पूछे जाने वाले इस टॉपिक से क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा लास्ट तक, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी jalsandhi अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर है? तो ऐसी कौन सी jalsandhi है जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर है? तो वो होगी बेरिंग jalsandhi, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे चौड़ी jalsandhi निम्नलिखित में से कौन सी है? तो विश्व की सबसे चौड़ी jalsandhi मानी जाती है डेविस jalsandhi. क्वेश्चन नंबर थ्री, एशिया एवं उत्तरी अमेरिका किसके द्वारा पृथक होते हैं? तो एशिया एवं उत्तरी अमेरिका जो पृथक होते हैं, ये पृथक होते हैं बेरिंग जल डमरू के या बेरिंग जल संधि की सहायता से ही। देख सकते हो एसएससी में भी ये पूछा गया क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, हार्मुज जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? तो हार्मुज जो जल संधि है ये अलग करती है ईरान एवं अमेरिका को, ईरान एवं अमेरिका को। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन कौन सा जल डमरू ऑस्ट्रेलिया एवं तस्मानिया को पृथक करता है? तो आपको बताना है कौन से कौन सी ऐसी जल संधि है जो ऑस्ट्रेलिया एवं तस्मानिया को अलग करती है? तो बास जल संधि इसका सही आंसर होगा, option number A. Next question है, पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफ़ी बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ये। तो ये अलग करती है भारत एवं श्रीलंका को, ठीक है। ये हाल ही में एनटीपीसी एग्जाम में भी देखने को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, बेरिंग जल डमरू मध्य अलग करता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो बेरिंग जो जल डमरू है ये अलग करता है आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से, तो इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलक्का जल संधि किन दो सागरों को संयुक्त करती है? तो मलक्का जल संधि जो सागरों को अलग करती है वो कौन कौन से हैं? तो अंडमान सागर एवं दक्षिणी चीन सागर। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, भूमध्य सागर एवं अटलांटिक महासागर को जोड़ने वाली jalsandhi है। तो भूमध्य सागर एवं अटलांटिक महासागर को जो jalsandhi जोड़ती है वो हो जाएगी जिब्राल्टर jalsandhi. काफ़ी एग्जाम में आने वाला ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाफना प्रायद्वीप एवं श्रीलंका की मुख्य भूमि को जोड़ने वाला पास है। तो कौन सा पास होगा? एलिफेंटा पास। एलिफेंटा पास यहाँ पर सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जलडमरूमध्य कहलाता है। तो किसे बोलते हैं जलडमरूमध्य? तो दो सागरों को मिलाने वाली सकड़ी जलधारा, ठीक है, दो सागरों को मिलाने वाली सकड़ी जलधारा को हम जलडमरूमध्य कहते हैं या jalsandhi कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, मेडागास्कर एवं अफ्रीकी मुख्य भूमि के बीच स्थित है। तो मेडागास्कर एवं अफ्रीकी मुख्य भूमि के बीच स्थित है, तो कौन सी भूमि के बीच स्थित है? तो ये मोजाम्बिक चैनल के बीच स्थित है, मोजाम्बिक चैनल। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी जल संयोजी यूरोप को अफ्रीका से अलग करती है? तो यूरोप को अफ्रीका से अलग करने वाली जो jalsandhi है वो होगी जिब्राल्टर jalsandhi. इंपॉर्टेंट सवाल, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारा, डोवर jalsandhi जोड़ती है। तो डोवर jalsandhi जोड़ती है इंग्लिश चैनल को उत्तरी सागर से, इंग्लिश चैनल को उत्तरी सागर से। अगला सवाल है, बाब अल मंडल सॉरी बाब अल मंडब jalsandhi निम्नलिखित में से किन दो सागरों को जोड़ती है? तो यह जोड़ती है लाल सागर को अदन की खाड़ी से, लाल सा, लाल सागर को अदन की खाड़ी से जोड़ती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हारमुज jalsandhi निम्नलिखित में से किन दो खाड़ियों को आपस में जोड़ती है? तो हारमुज jalsandhi जो जोड़ती है ये जोड़ती है फारस की खाड़ी एवं ओमान की खाड़ी को, फारस की खाड़ी एवं ओमान की खाड़ी को जोड़ती है जोड़ती है हारमुज jalsandhi. नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जिब्राल्टर jalsandhi किन दो देशों को एक दूसरे से अलग करती है? तो यह अलग करती है स्पेन एवं मोरक्को को। काफ़ी एग्जाम में पूछे जाने वाला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लिश चैनल स्थित है। तो इंग्लिश चैनल जो स्थित है ये इंग्लैंड एवं फ्रांस के बीच स्थित है, याद रखिएगा। अगला सवाल है, कौन सा जलाशय अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है? तो टेन डिग्री चैनल इसका सही आंसर होगा, जो कि अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है।
ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको बताना है कौन से jalsandhi किसे अलग करती है। तो देखते हैं, जो बेरिंग jalsandhi है ये अलास्का एवं रूस को अलग करती है, ठीक है। डोवर jalsandhi जो है ये ब्रिटेन एवं फ्रांस को अलग करती है। जिब्राल्टर jalsandhi की बात करूं तो यह स्पेन एवं उत्तरी अफ्रीका को अलग करती है और पाक jalsandhi भारत एवं श्रीलंका को अलग करती है। तो उम्मीद है समझ में आया होगा सही मिलान। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही मिलान होगा या सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 21 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर आपको फिर से सही मिलान करना है। तो देखते हैं जिब्राल्टर जो jalsandhi है ये किसके मध्य स्थित है? तो अफ्रीका एवं यूरोप के मध्य। मलक्का jalsandhi किसके मध्य स्थित है? तो स्थित है इंडोनेशिया एवं मलेशिया के मध्य। बेरिंग jalsandhi की अगर मैं बात करूं तो ये किसके मध्य स्थित है? एशिया एवं उत्तरी अमेरिका के मध्य। और हरमुज jalsandhi है फारस की खाड़ी एवं ओमान की खाड़ी के मध्य, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा यहाँ पर, देख लेना एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है 22 नंबर क्वेश्चन, पाक स्ट्रेट किनके बीच स्थित है? इंपॉर्टेंट सवाल है। तो पाक स्ट्रेट जो स्थित है ये स्थित है बंगाल की खाड़ी एवं मन्नार की खाड़ी के बीच, बंगाल की खाड़ी एवं मन्नार की खाड़ी के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित जलडमरूमध्य में से किस एक में से निकाली गई सुरंग यूनाइटेड किंगडम एवं फ्रांस को जोड़ती है? तो यूनाइटेड किंगडम एवं फ्रांस को जोड़ने वाली जो jalsandhi है वो हो जाएगी डोवर jalsandhi, डोवर jalsandhi, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर करना, दोस्तों के साथ इसे फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करना और चैनल को आप आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिले, ठीक है। और आपने पुराने वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो मैंने सभी चैप्टर को टॉपिक वाइज objective के रूप में कवर किया है, उन वीडियोस को देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देखिएगा या ऊपर दिए गए आई लिंक बटन पर क्लिक करके भी वहाँ से भी आप देख सकते हो, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके आने वाले एग्जाम के लिए, तो ज़रूर से देखिएगा। और यही उम्मीद करूंगा कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.